हेलो स्टूडेंट, हम लोग इस वीडियो में physics के very most important question discuss करेंगे और ये physics का दूसरा वीडियो है, तो इसमें सभी question very most important selected question है और रैंडम क्वेश्चन है। तो आप लोग प्लीज़ लास्ट तक वीडियो देखिएगा, थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 314 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, एक एक खड़ी पहाड़ी के ऊपर से एक लड़का एक पत्थर गिराता है जो कि ये आठ सेकंड मतलब टाइम दिया गया है, आठ सेकंड में भूमि तल पर पहुंचता है, तो उस पहाड़ी की ऊंचाई क्या है। हम लोग को ऊंचाई देखना है। तो ये देख लीजिए, एक खड़ी पहाड़ी के ऊपर से एक लड़का एक स्थिर ये इस एक पत्थर गिराता है जो कि आठ सेकंड में भूमिगत तल पर पहुंचता है, तो उस पहाड़ी की ऊंचाई कितना होगी। तो ये एक फार्मूला आप लोग नोट डाउन भी कर लीजिए, S equal to half G T square. Half करिए नाइन पॉइंट एट जी का मान होता है और टाइम कितना दिया गया है, आठ सेकंड दिया गया है, तो आठ सेकंड का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ हो जाएगा। अब दो से इसको काटेंगे, दो दूनी चार, दो तीन छः, तो नाइन पॉइंट एट को इंटू थर्टी टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा कितना, three one three point six आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर इसमें सही हो जाएगा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आप लोग ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, टू डी से क्वेश्चन इसमें बनाया गया था, S equal to half G T square formula लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, निम्न में से किसमें नाट का उपयोग किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। गति में जलयान की गति के लिए नाट उपयोग किया जाता है। आप लोग ऑप्शन नंबर सी करेक्ट कर लीजिए, सी ऑप्शन करेक्ट कर लीजिए, गति में नाट का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 323 नंबर क्वेश्चन कह रहा है अल्टीमीटर से क्या नापते हैं। अल्टीमीटर से क्या नापते हैं, फर्स्ट ऑप्शन वायुमंडलीय दाब नापते हैं, बी भूतल से ऊंचाई, सी ऑप्शन विद्युत धारा की सामर्थ्य, डी ऑप्शन सुनाई देने में अंतर। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, अल्टीमीटर से भूतल से वायुयानों की ऊंचाई नापते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 350 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है 10 किलोग्राम वेट दिया गया है, 10 किलोग्राम का एक पिंड जमीन से 10 मीटर की ऊंचाई एच भी दे दिया गया है, कह रहा ऊंचाई पर है, उसका स्थितिज ऊर्जा क्या है, उस स्थितिज ऊर्जा हम लोग को दिखा निकालना है, पोटेंशियल एनर्जी निकालना है। तो 10 किलोग्राम पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला देख लीजिए, potential energy equal to M G H, M दस किलोग्राम दिया गया है और जी का मान 9.8 होता है और एच कितना, हाइट कितनी दी गई है, 10 दिया गया है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आप लोग 980 जूल आ जाएगा, जिसका हम लोग ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, 980 जूल ये आएगा, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ये आप लोग क्वेश्चन कर लीजिए और नोट डाउन कर लीजिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्या है, क्वेश्चन यही आ, आने का चांस कम है, बट ये फार्मूला इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए आता है तो potential energy equal to M G H, mass gravitational acceleration और हाइट का मल्टीप्लाई करेंगे तो पोटेंशियल एनर्जी निकल जाएगी। ये आप लोग फार्मूला नोट डाउन कर लीजिए।
Question number three five eight number question कह रहा है, सरल लोलक का आवर्तकाल दुगना हो जाएगा। तो सरल लोलक का जो पेंडुलम होता है उसका कह रहा है आवर्तकाल जो टाइम पीरियड होता है कब दुगना होगा, उसकी लंबाई दुगनी कर दी जाए, लोलक का द्रव्यमान दुगना कर दिया जाए, सी ऑप्शन लंबाई चार गुनी कर दी जाए, या डी ऑप्शन लंबाई तथा लोलक का द्रव्यमान दोनों दुगने कर दिए जाए। ये क्वेश्चन पूछा भी गया था, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सरल लोलक का आवर्तकाल दुगना हो जाएगा यदि लंबाई चार गुनी कर दी जाए, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Next question number question number three six seven, तीन सौ सड़सठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है, यदि एक सरल लोलक का एक सेकंड में टाइम कितना दे रहा है, एक सेकंड दे रहा है, में दोलन यल जो होता है एवं टाइम टी उसकी प्रभावी लंबाई है, एवं जी गुरुत्व जनित त्वरण जो दे रहा है तो समयावधि जो टी का दिया जाता है, तो इसका ये फार्मूला ही होता है, यदि एक सरल लोलक का एक सेकंड में दोलन यल एवं टाइम टी उसकी प्रभावी लंबाई है एवं जी गुरुत्व जनित त्वरण तो समायावधि का टी किया जाता है, T is equal to two pi root L by G. ये आप लोग याद कर लीजिए, T is equal to two pi root L by G, ये फार्मूला ही होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ये देख लीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, option number D T is equal to two pi root L by G, option number correct हो जाएगा। Three six eight number question, किसी वस्तु का मोमेंटम ट्वेंटी परसेंट घटा दिया जाता है तो काइनेटिक एनर्जी में प्र, कितनी प्रतिशत की कमी कमी होगी। तो ये अगर किसी वस्तु का मोमेंटम ट्वेंटी परसेंट घटा दिया जाए तो काइनेटिक एनर्जी में थर्टी सिक्स परसेंट की कमी होगी। तो ऑप्शन नंबर देख लीजिए, फर्स्ट ऑप्शन चौवालीस दे रहा है, B option forty eight, C option forty और डी ऑप्शन थर्टी सिक्स। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, थर्टी सिक्स परसेंट की कमी हो जाती है। Next question number question number three seven one, तीन सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कह रहा है पृथ्वी के पृष्ठ से पलायन वेग का मान एस्केप वेलोसिटी कितनी होती है, किलोमीटर पर सेकंड में लगभग कितना होता है। तो एस्केप वेलोसिटी जो होती है उसका मान ही अलेवन पॉइंट टू, ये आप लोग को रटा होना चाहिए। एस्केप वेलोसिटी कितनी होती है, एस्केप वेलोसिटी जो होती है escape V E L O C I T Y, escape velocity जो होती है वो अलेवन पॉइंट टू मीटर पर, पर सेकेंड होती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा आप लगाएंगे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वी के पृष्ठ से पलायन वेग का मान किलोमीटर पर सेकंड में अलेवन पॉइंट टू होता है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तीन सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी कोणीय वेग की सही इकाई है। तो कोणीय वेग की जो इकाई होती है वो मीटर पर मिनट होती है, B option centimetre per second square, C option centimetre per second या D option radian per second होती है। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, रेडियन पर सेकेंड कोणीय वेग की इकाई होती है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तीन सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बट स्टूडेंट आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते। मेरा न्यू चैनल आप लोग शेयर नहीं करते हैं और कुछ स्टूडेंट तो ऐसे भी हैं जो मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं और किसी का देख लीजिए वीडियो देखने के बाद वो लाइक भी नहीं करते हैं। सौ व्यूज अस्सी व्यूज एक ही दिन में मेरा जाता है, बट लाइक दो चार रहते हैं। ऐसे ऐसे स्टूडेंट हैं जो लाइक भी नहीं करते हैं और वो खुद क्या करते हैं, वीडियो देखने के बाद और बस अपना काम हो जाए बस ये सोचते हैं। तो ऐसा नहीं चलेगा स्टूडेंट, आप लोग को भी motivation के लिए लाइक कमेंट्स और जो भी शेयर तो ज़रूर करना पड़ेगा, तभी मज़ा आएगा चैनल पे। physics Chemistry biology के क्वेश्चन तभी आप लोग के लिए अच्छे क्वेश्चन बेस्ट क्वेश्चन कराने का motivation मिलेगा। तो स्टूडेंट आप लोग वीडियो को शेयर लाइक कमेंट ज़रूर करें। चलिए क्वेश्चन हम लोग देखते हैं और तो ये बातें सब होती रहेंगी। क्वेश्चन नंबर थ्री सेवन एट, एक पिंड को ऊपर की ओर ऊर्ध्वाधर फेंका गया है तथा वह दस मीटर हाइट दे रहा है, दस मीटर की ऊंचाई तक पहुंचता है। यदि जी इतना दे दिया गया nine point ten metre per second, G की वैल्यू इतनी होती है, तो वह वेग ज्ञात कीजिए जिससे उस पिंड को ऊपर की ओर फेंका गया है। दस मीटर पर सेकेंड क्या हम लोग को देखना है, वेग निकालना है, वेलोसिटी निकालनी है, कितनी कितनी तेज़ी से वो ऊपर की तरफ फेंका गया है ये हम लोग को दिखा निकालना है, और जी दिया गया और हाइट दिया गया है। तो आप लोग को एक फार्मूला भी पता होना चाहिए, velocity equal to root two G H होती है। ये टू की जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट दिया गया है, एच की वैल्यू टेन दिया गया है। इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये टेन से यहाँ पॉइंट हटाएंगे, नाइन अट्ठानवे गुणे दो करेंगे तो वन नाइन्टी सिक्स आएगा। इसको रूट के बाहर करेंगे तो टेन कितना फोर कितना आएगा, फोर्टीन मीटर पर सेकेंड आएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, option number D option correct हो जाएगा, fourteen metre per second square. Next question number, द्रव में पृष्ठ तनाव का कारण क्या होता है? जो द्रव में पृष्ठ तनाव होता है ये किसके थ्रू होता है? तो जो अणुओं के मध्य विद्युत बल की वजह से नहीं, अणुओं के मध्य संसंजक के बल की वजह से, और सी ऑप्शन अणुओं के मध्य गुरुत्वाकर्षण बल से, डी ऑप्शन अणुओं के मध्य एडहेसिव फोर्स। तो एडहेसिव नहीं लगेगा, कोहेसिव फोर्स लगेगा। अणुओं के मध्य जो कोहेसिव फोर्स होती है उसी की वजह से पृष्ठ तनाव क्रिएट होती है वाटर में, द्रव में। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। द्रव में पृष्ठ तनाव अणुओं के मध्य कोहेसिव फोर्स के कारण होता है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर चार सौ अट्ठारह नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है। एक पार्सेक एक पार्सेक में कुल कितने प्रकाश वर्ष होते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक प्रकाश में एक पार्सेक में कुल 3.26 प्रकाश वर्ष होते हैं, तो ऑप्शन नंबर इसमें बी करेक्ट करिए। डायरेक्ट आपको ये क्वेश्चन रटा ही होना चाहिए। एक पार्सेक में कितने प्रकाश वर्ष होते हैं, तो 3.26 होते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
चार सौ पचपन नंबर क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन पूछा ही गया है। कह रहा है किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? जीरो सेंटीग्रेड फर्स्ट ऑप्शन दे रहा है, B option four centigrade, C option minus four centigrade, D option zero centigrade. तो माइनस में फोर सेंटीग्रेड नहीं होता, प्लस में होता है। फोर सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व अधिकतम होगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? ऑप्शन नंबर ये सी देख लीजिए, गलत मत करिएगा, ऑप्शन नंबर बी लगाइएगा, four centigrade, option number B correct हो जाएगा। चलिए स्टूडेंट, हम लोग next video, next next video जो होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और बेस्ट क्वेश्चन के साथ मिलेंगे। बट स्टूडेंट आप लोग चैनल को ज़रूर शेयर करें, ये मेरी रिक्वेस्ट है आप लोग से। तो चैनल को शेयर करिए और सब्सक्राइब नंबर इंक्रीज कराइए, मेरे चैनल को तेज़ी से ग्रो कराइए। चलिए, thank you students.